सो हेलो इन्वेस्टर, कैसे हैं आप सभी? तो आज यहाँ पर आप डेट देख सकते हो 30 अक्टूबर है और यहाँ पर आप nifty 50 को देख सकते हो। एंड हम option trading live करने वाले हैं और आपको live दिखाने वाले हैं। ओनली एक मिनट बचा है देखो Market को ओपन होने में, और जो भी है हमारे एनालाइज के अनुसार आज Market डाउन रहेगा, बुरी तरह से नीचे जाने की संभावना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो total put OI, total call OI, यानी 17 लाख लोगों ने यहाँ पर कॉल बाय किया है और पुट यहाँ पर 14 लाख। यहाँ पर पुट कॉल रेशियो आप देख सकते हो 0.80 यानी 0.8 है। जैसा कि मैंने इस Video में देखो बताया था कि आप पुट कॉल रेशियो से कैसे पता लगा सकते हो कि Market आज ऊपर जाएगा या नीचे, तो ये आप Video देख सकते हो। आज कंफर्म है Market यहाँ पर रिवर्सल लेने वाला है, यानी आज Market डाउन जाने के चांसेस काफी ज्यादा है, आप यहाँ पर देख सकते हो। सो अभी देख सकते हो Market ओपन हो चुका है और यहाँ पर देख सकते हो कितनी बुरी तरह से यहाँ पर देखो रेड ग्रीन, यहाँ पर ग्रीन है अभी, लेकिन कुछ सेकंड के बाद ये अभी रेड होने वाला है। आपके सामने ही मैं live दिखाने वाला हूँ क्योंकि देखो Market डाउन जाएगी, हमने पूरा कंफर्म यहाँ पर कर रखा है एनालाइज। देख सकते हो 0.4 यहाँ पर गिर चुकी है एंड मैं यहाँ पर ऑप्शन बाय करने वाला हूँ। यहाँ पर अभी देख सकते हो हम पुट कॉल बाय करने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है ना। यहाँ पर हम या तो 34 का कर सकते हैं या फिर 26 वाला। सो अभी यहाँ पर देख सकते हो हम एक लोट से option trading करने वाले हैं और अभी देखो इसका जो भी रेट है पच्चीस रुपए है। सो हम इसको बाय करने वाले हैं। अभी आपके सामने यहाँ पर देख सकते हो चार्जेस वगैरह भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अप्रोक्स यहाँ पर क्लिक करोगे ना, यहाँ पर आपको चार्जेस दिख जाएंगे। सो अभी यहाँ पर हम बाय कर लेते हैं एक लोट पर और Market में हम बाय करने वाले हैं यहाँ पर डिलीवरी में। सो हम बाय पर जैसे ही क्लिक करते हैं, यहाँ पर देखो अभी ये चौबीस रुपए का हो चुका है, है ना। मैं इसको बाय कर लेता हूँ आपके सामने। सो यहाँ पर देख सकते हो हमने इसको बाय कर लिया है और अभी Market यहाँ पर देख सकते हो डाउन में है। Market देख सकते हो जीरो पॉइंट नौ परसेंट, जीरो पॉइंट ग्यारह। अभी यहाँ पर देख, देख सकते हो यहाँ पर हमारा टोटल जो भी रिटर्न जो भी लॉस है आपको live दिखाने वाला हूँ और जो भी प्रॉफिट हम करने वाले हैं वो भी मैं आपको live दिखाने वाला हूँ। और कैसे हमने ये अंदाजा लगाया कि आज Market जो भी है नीचे जाएगी, है ना, डाउन जाएगी, उसका भी मैं आपको लास्ट में जो भी कैंडल वगैरह आपको अच्छे से समझाने वाला हूँ। कैंडल के थ्रू कैसे पता करे, है ना, Market, और जो भी पुट कॉल रेशियो के थ्रू कैसे पता करे Market ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। ये कई तरीके हैं हमारे पास जिनसे हम जो भी पता लगा सकते हैं कि Market आज ऊपर जाने के चांसेस है या फिर नीचे, है ना। सो अभी यहाँ पर आप देख सकते हो टोटल रिटर्न में यहाँ पर अभी लॉसेस ही है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आगे चलकर मैं आपको दिखाने वाला हूँ जो भी होगा, लॉस होगा प्रॉफिट होगा। देखो हम नहीं कह सकते कि Market जो भी है 100% जैसा हम सोचेंगे वैसा ही होगा, है ना। Market देखो कहीं भी जा सकता है, कैसे भी हो सकता है, लेकिन हाँ एनालाइज अगर हमने की है तो थोड़ा बहुत हमें देखो अंदाजा हो ही जाता है कि Market आज इतने पॉइंट या इतने परसेंट यहाँ पर नीचे जाने वाली है, है ना।
तो देखते हैं अभी क्या होता है और आप जो भी है वीडियो पर बने रहें एंड चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अगर आप एक बिगिनर्स हो ना तो आपको ऑप्शन ट्रेडिंग बहुत ही कम पैसों से करनी है, बहुत ही कम पैसों से, क्योंकि आप सीखना चाहते हो अभी, तो उसमें देखो आपको लॉस होगा, बेनिफिट होगा, जो भी होगा आपको वो सहना पड़ेगा। सो अभी इन्वेस्टर यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी हमें यहाँ पर प्रॉफिट हो चुका है बयालीस, पैंतालीस, पचपन, सत्तर, इस तरह का हमें यहाँ पर प्रॉफिट हो गया था। सो अभी यहाँ पर हम डटेंगे क्योंकि देखो हमें पता है कि मार्केट यहाँ पर नीचे जाने वाला है और यहाँ पर देख सकते हो जीरो पॉइंट पंद्रह, सत्रह, सोलह इस तरह से मार्केट यहाँ पर धीरे धीरे नीचे जा ही रहा है। और यहाँ पर आप कैंडल देखोगे ना तो कैंडल भी जो भी है, कैंडल की शेप, कैंडल की जो भी है जो बर्ताव है वो ही, जो कैंडल का बर्ताव है वो ये बता रहा है कि मार्केट आज नीचे जाएगा। देखो मार्केट ने ऊपर उठाने की काफ़ी कोशिश की थी, यहाँ पर देखो कितनी बड़ी वीक बनी है, है ना, जो पतली सी वीक होती है ये डंडी सी, और ऊपर भी देख सकते हो काफी ज्यादा बड़ी। इनके बारे में मैं आपको समझाऊंगा कि ये कैंडल कैसे बनती है और ये कैंडल हमें कैसे बताती है कि यार मार्केट अभी नीचे जाने वाला है या ऊपर। क्योंकि देखो ये कैंडल है, ये पाँच पाँच मिनट की कैंडल और पाँच पाँच मिनट में हमें बताते हैं कि मार्केट अभी देखो ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा, ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, वो कैंडल के थ्रू हम पता लगाते हैं। अभी देखो रेड कैंडल काफी ज्यादा बड़ी बन चुकी है, दो रेड कैंडल बन चुकी है और एक यहाँ पर देखो एक और बन चुकी है सेकंड थ्री, यहाँ पर देख सकते हो। और प्रॉफिट हमारा जो भी है अभी कमी है क्योंकि देखो हमने एक लोट ही जो भी है एक लोट से ऑप्शन ट्रेडिंग की है। अगर हम दो लोट करते ना तो यहाँ पर हमारा जो भी है आराम से डेढ़ सौ दो सौ रुपए का प्रॉफिट अब तक हो जाता है, है ना। तो हमने एक लोट लिया है एंड एक लोट में पचास क्वांटिटी होती है, आपको पता है। मैं आपको लास्ट में बड़ी बारीकी से समझाने वाला हूँ कैंडल के थ्रू कैसे पता करोगे कि मार्केट अभी ऊपर जाएगा नीचे, है ना, और काफी चीजें आपको बताने वाला हूँ। अभी देखो तीसरी रेड कैंडल यहाँ पर बनने वाली है, लेकिन यहाँ पर देखो थोड़ी सी एक ग्रीन कैंडल यहाँ पर बनी है, है ना। ये देखो ग्रीन कैंडल यानी बायर है, काफी ज्यादा बायर यहाँ पर बाय किया है, काफी लोगों ने ऊपर उठाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो जीरो पॉइंट तेरह परसेंट अभी देखो उतना ही प्रॉफिट चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। आपको मैं लाइव दिखाने वाला हूँ एंड वीडियो पर बने रहना। लास्ट में हम बात करेंगे कि कैसे हमें पता लगा सकते हैं। अगर आप एक बिगिनर्स हो ना तो आपके लिए वीडियो काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है, गारंटी लेता हूं आप अगले ट्रेड में जो भी है प्रॉफिट करने वाले हो, है ना। देखो कंफर्म सो हंड्रेड परसेंट मैं नहीं कह सकता कि आप जो भी मैं जो भी बताने वाला हूँ स्ट्रेटेजी वगैरह जो भी कैसे भी उनके थ्रू आप पैसे कमा सकते हो, लेकिन हाँ काफी कुछ आप सीख सकते हो, है ना, क्योंकि काफी ऐसी चीजें हैं जिनके थ्रू हम सही एंट्री लेते हैं तो हमें लॉस होने के चांसेस बहुत कम रहते हैं। जैसा कि इन्वेस्टर आप देख सकते हो हमने जो भी अपना कॉन्ट्रैक्ट था वो हमने सेल कर दिया है और यहाँ पर हमने प्रॉफिट बुक कर लिया है, आपके सामने यहाँ पर देख सकते हो। अभी जो प्रीमियम प्राइस है वो चौंतीस पॉइंट पचास पैंसठ इस तरह से रैंक कर रहा है और यहाँ पर हमने प्रॉफिट बुक कर लिया है, आप देख सकते हो यहाँ पर लाइव। एंड मैं आपको इस पर क्लिक करके पोजीशन डिटेल्स दिखा देता हूँ कि हमने कितने पैसे इन्वेस्ट किए थे, कितने पर इसको बाय किया था, कितने पर हमने इसको सेल किया था। सो यहाँ पर हम देख सकते हो चौबीस पॉइंट पैंतालीस पर हमने इसको बाय किया था एंड 50 क्वांटिटी थी ये। एंड देखो टोटल बाय वैल्यू बारह सौ बाईस रुपए हमने जो भी है इन्वेस्ट किए थे। एंड जब हमने सेल किया था ना इसको तो ये बत्तीस पॉइंट चालीस का था। अभी जो रैंक कर रहा है ये चौंतीस चौंतीस तक, लास्ट साढ़े चौंतीस तक ये गया है। हमारा टारगेट बत्तीस तक था, है ना, तो हमने बत्तीस पर इसको सेल कर दिया। उसके बाद ये कहीं पर भी जाए कोई दिक्कत नहीं है। टोटल सेल वैल्यू यहाँ पर आप देख सकते हो सोलह सौ बीस रुपए एंड प्रॉफिट आप यहाँ पर देख सकते हो। और अब काफी लोगों का क्वेश्चन होता है कि जो प्रॉफिट होता है वो हमारे वॉलेट में कब आता है। देखो यहाँ पर ये छत्तीस का भी हो गया था अभी, यानी हम कितने पॉइंट लॉसेस में अभी चल रहे हैं, चार पॉइंट लॉसेस में। अगर अब की देखें तो वैसे हमारा टारगेट यहीं तक था और उसके बाद देखो मार्केट कहीं पर भी जाए, चाहे प्रीमियम चालीस का हो जाए, पचास का हो जाए, उससे हमें देखो दुख नहीं होना चाहिए कि यार मैं अभी सेल नहीं करता तो मुझे इतना प्रॉफिट हो जाता। नहीं, फिर तो वो क्या हो गया, वो लालच हो गया। लालच आपके अंदर आ गया तो फिर आप कभी भी कामयाब नहीं हो पाओगे, है ना। आपके अंदर लालच नहीं आना चाहिए। जितना आपने डिसाइड किया है, जितना आपने एनालाइज के अनुसार सिलेक्ट किया है, अपना टारगेट बनाया है, वहीं तक आपको जो भी है, जो भी आपको जो भी ये सेल कर देना है, नहीं तो फिर जो भी है लॉसेस आपके सामने आ सकते हैं। सो जो आपके पैसे हैं ना, जो ये प्रॉफिट वाले होते हैं, ये आपके वॉलेट में कब आ जाते हैं? ये आ जाते हैं आपके वॉलेट में दूसरे दिन, ठीक है ना। दूसरे दिन आपके वॉलेट में क्रेडिट कर दिए जाते हैं और इन्हें आप अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। सो, अब देखो क्वेश्चन होगा कि आपका कि आपने पता कैसे लगाया कि मार्केट आज ऊपर जाएगा या नीचे, और आपने ट्रेड किस तरह से ली है एंड क्या देखकर आपने ये ट्रेड ली है, कैसे आपने जो भी है एंट्री ली है, मतलब कुछ तो देखा होगा, कुछ तो आपने एनालाइज किया होगा। सो वही मैं आपको बताने वाला हूँ। सो वीडियो को अच्छे बड़े ध्यान से देखना, ठीक है ना। अभी देखो मैं आपको कहाँ पर लेके चलता हूँ, एक मिनट मैं आपको इस प्रीमियम प्राइस पर लेके चलता हूँ। जो इस प्रीमियम प्राइस है ना, वो आपको यहाँ पर टू डे लो और टू डे हाई दिखेगा। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट को बाय कर रखा है ना, तो उसका एक बार आप ये देख लो कि टू डे कितना हाई गया है। यहाँ पर देख सकते हो सैंतीस पॉइंट साठ तक ये आज गया है और लो कितने तक यहाँ पर ये गया है, वो देखकर एक बार आप उसको सेल कर सकते हो। आपका जो भी टारगेट देख सकते हो, जैसे कि छत्तीस का हो सकता है, सैंतीस का हो सकता है, क्योंकि लास्ट आज के दिन ये सैंतीस तक गया है। एंड यहाँ पर देख सकते हो ओपन और यहाँ पर क्लोज वगैरह जो भी है लास्ट में आने वाला है, मार्केट जब क्लोज होगी तब, है ना। तो ये डेटा भी आप देखकर जो भी है सेल कर सकते हो। आप सिलेक्ट कर सकते हो कि हम इस कॉन्ट्रैक्ट को इस प्राइस में सेल करने वाले हैं। अगर आप मॉर्निंग में ट्रेड नहीं करते ना, दस ग्यारह बारह बजे के बाद ट्रेड करते हो, तो ये जो इसके टू डे हाई और टू डे लो आपको दिख जाएगा। एक तरीका तो देखो ये हो गया है ना। एंड ये तरीका बाद में काम आता है जब हम एंट्री वगैरह ले लेते हैं। सो एंट्री क्या देखकर लेनी है आपको, सबसे पहले आपको nifty 50 पर क्लिक करना है। अगर आप nifty 50 में ट्रेड करते हैं तो अच्छा रहेगा, क्योंकि बिगिनर्स के लिए काफी ज्यादा अच्छा है। एंड उसके बाद आप नीचे आओगे ना, तो यहाँ पर आपको ओपन इंटरेस्ट ओ आई दिखेगा। इसके थ्रू तो आप बिल्कुल साठ से सत्तर परसेंट मतलब अंदाजा लगा सकते हो यार कि मार्केट हाँ आज ऊपर जाएगा नीचे, ये बिल्कुल आपको बता देता है। कैसे, अभी देखो टोटल पुट और टोटल कॉल यहाँ पर देख सकते हो। कॉल मतलब 21 लाख लोग वो लोग हैं जो कि कॉल बाय करते हैं और पुट वाले वो लोग हैं, वो इन्वेस्टर है जो कि पुट वाले बाय करते हैं, यानी पुट यानी मार्केट नीचे जाएगा वो, है ना। और उनका पुट कॉल रेशियो 0.82 है। इसका मतलब मैं देखो 0.82 का मतलब क्या होता है, अगर इस रेशियो में मार्केट रहती है 0.82 या फिर 0.7 में रहती है ना, तो इसका मतलब तो मार्केट जो भी है प्रॉफिट में रहेगी थोड़ी बहुत, लेकिन जैसे ही मार्केट 0.8, 0.9, 0. फिर एक तक आ जाती है तो उसके बाद मार्केट जो भी रिवर्सल लेती है। प्रॉफिट में अगर मार्केट चल रही है, लगातार दो दिन से प्रॉफिट में चल रही है मार्केट मान के चलो, तो जैसे ही ये अनुपात आता है ना 0.82 है ना, तो मार्केट के नीचे आने के चांसेस काफी ज्यादा रहते हैं। देखो ये मैंने पता कैसे लगाया है, मैं आपको अभी लाइव दिखाता हूँ, बिल्कुल कुछ भी आपसे छुपाने वाला नहीं हूँ मैं, जैसा भी मैं करता हूं मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूं। देखो ये मैंने शायद पिछली वीडियो में भी आपको समझाया था पुट कॉल रेशियो कैसे निकालते हैं और इसके थ्रू हम कैसे पता करते हैं कि मार्केट किस तरफ जाने वाला है। सो देखो यहाँ पर 0.7 और 0.71, यहाँ पर देखो डाउन साइड, अब ये 0.7 0.8 है, है ना, मैंने आपको दिखाया था ना कि ये 0.82 है, इसका मतलब क्या है 0.8 है, यहाँ पर देख सकते हो 0.8 है, तो इसका मतलब यही हो गया कि मार्केट डाउन साइड की तरफ जाने वाली है। यहाँ पर देख सकते हो 0.7, 0.8, 0.9, फिर एक तक अगर मार्केट आती है तो डाउन साइड जाएगी मार्केट। और यहाँ पर कुछ दिन पहले 0.7 थी ना मार्केट, तो यहाँ पर रिवर्सल देखो अपसाइड यानी प्रॉफिट में थी मार्केट। तो ये अनुपात है और इनके थ्रू हम जान सकते हैं कि मार्केट किस तरफ जाने वाली है। अगर ये अनुपात आपको काटने नहीं आते हैं कि कैसे हम इसका जो भी है अनुपात निकालते हैं, तो आप इस वीडियो को देख सकते हो, मैंने इसमें बिल्कुल बारीकी से समझाया कि कैसे आप ये निकाल सकते हो पुट कॉल रेशियो जो भी आप बड़ी आराम से, ठीक है ना। एक तरीका तो देखो ये हो गया है ना, ये अगला तरीका मैं आपको बताता हूँ कैंडल के थ्रू, और कैंडल फिर अगला हो गया चार्ट। ऐसे काफी तरीके हैं, मैं कोशिश करता हूँ वीडियो में कवर करने की। सो अभी देखो मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे हम जो कैंडल है ना उनको देखकर ट्रेड ले सकते हैं। अगर आपको छोटी ट्रेड लेनी है, पाँच पाँच मिनट की ट्रेड लेनी है, तो आपको सबसे पहले पाँच मिनट का कैंडल यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। मैंने यहाँ पर Angel One का जो भी है चार्ट ओपन कर रखा है। अगर आप Angel One में डीमैट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा बिल्कुल फ्री में। यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है सबसे पहले पांच मिनट का जो भी चार्ट, एंड उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो आपको कैंडल दिखेगी। अभी देखो मार्केट जब ओपन हुई थी तो यहाँ से ओपन हुई थी, यहाँ पर मैं बात करता हूँ इस कैंडल से ओपन हुई थी। आज तीस अक्टूबर है ना, तो यहाँ पर देख सकते हो टाइम नौ पंद्रह हो चुके हैं। सो इस कैंडल पर मार्केट ओपन हुई थी और जो क्लोज हुई थी मार्केट वो इस ग्रीन कैंडल पर यहाँ पर क्लोज हुई थी सत्ताईस अक्टूबर को, ठीक है ना। जो दो दिन की छुट्टी थी फिर, है ना, तो ठीक है ना। तो आज मार्केट यहाँ से स्टार्ट हुई है, तो ये रेड कैंडल बना है, थोड़ी सी मार्केट ऊपर गई थी तो ये रेड कैंडल बना है, ठीक है ना। Market बुरी तरह से ऊपर गया था। देखो रेड कैंडल तो बन रही है, लेकिन रेड इतनी रेड है, वैसे ये एक्चुअल में रेड नहीं है। ये जो रेड कैंडल आप देख रहे हो ना, ये एक्चुअल में रेड नहीं है, ये ग्रीन कैंडल है। कैसे देखो, मैं आपका इसको कॉन्सेप्ट जो भी है समझा देता हूँ। ये जो यहाँ से आप नीचे बत्ती देख रहे हो ना, नीचे बत्ती यहाँ पर, यहाँ पर ऊपर बत्ती आपको दिखेगी, ये बत्ती है ना, ये इस तरफ जो ये बत्ती, ये कैंडल है, ये तो सिर्फ इतनी है, बॉडी तो इतनी है, लेकिन ये वीक है। ये वीक पतली इसके कारण है क्योंकि Market जब ओपन हुआ था ना, तो यहाँ से Market ओपन हुआ था। देखो यहाँ से जो रेड कैंडल है ना, उस रेड कैंडल से यहाँ से Market ओपन हुआ था। इसका ओपन जो भी है यहाँ पर है। ये देखो यहाँ पर ये रेड कैंडल तो है, लेकिन ये एक तरह से ग्रीन कैंडल है। क्यों? देखो ये जो ऊपर वीक है और नीचे वीक है, इसका जो मैं आपको कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ। देखो यहाँ से कैंडल ओपन हुई और ऊपर तक गई, ऊपर तक Market गया। यहाँ पर देखो यहाँ तक वीक है, ये ऊपर तक Market गया, यानी यहाँ पर ऊपर तक बायर्स इसको लेकर गए थे। कौन? बायर्स, यानी ये ग्रीन है। यहाँ तक ऊपर तक गए, लेकिन किसी कारण से सेलर ज्यादा हो गए और सेलर ज्यादा होने के कारण सेलरों ने जो भी है यहाँ पर खिसका दिया इसको। ये जो खिसका दिया, ये बॉडी बनी थी, जो ग्रीन बॉडी बनने वाली थी, वो ग्रीन बॉडी नहीं बनी और जो भी है सेलर ने इस तरफ से सरका दिया और बिल्कुल ये यहाँ पर बत्ती सी बना दी, यानी वीक बना दी। उसके बाद सेलर का कब्जा हो गया, जहां से Market ओपन हुई थी, है ना, वहीं से ये कैंडल बननी स्टार्ट हो गई, क्योंकि इतने सेलर है, ये सेलर है काफी ज्यादा। उसके बाद सेलर है ना Market को यहाँ तक लेके गए, कहाँ तक? नीचे तक, यहाँ तक Market को लेके गए। लेकिन फिर से बायर ने कोशिश की Market को ऊपर उठाने की और फिर से जोर लगाया, काफी जान लगाई, काफी बुरी तरह से Market को उठाया और यहाँ पर क्लोज हो गया। यहाँ पर इतनी सी क्या है, ये रेड कैंडल है और ये जो इस तरफ है ना, ये है ग्रीन कैंडल। यहाँ पर ये ग्रीन कैंडल थी, लेकिन जो सेलर है ना, ना तो उन सेलरों ने ऊपर उठ जाने दिया Market को यहाँ से, लेकिन यहाँ पर बायर ने भी यहाँ तक आने नहीं दिया, बायर ने यहाँ तक नहीं आने दिया। जो सेलर थे वो यहाँ तक Market को लाए थे, लेकिन जो बायर लोग हैं वो ऊपर उठाकर ले गए Market को। और इतना ये बत्ती बन रही है ना, ये ये ग्रीन वाली है, क्योंकि देखो ऊपर उठाया Market को, बायरों ने ऊपर उठाया है और यहाँ पर ऊपर गए थे बायर, लेकिन यहाँ पर सेलर ने नीचे धकाया है, इस कारण से ये कैंडल बनी। उसके बाद यहाँ पर क्लोज हुआ, क्लोज होने के बाद यहाँ से फिर एक और रेड कैंडल यहाँ पर बनी, ओपन हुई। उसके बाद फिर से देखो Market ऊपर जाने की कोशिश की है Market ने, लेकिन फिर से वो बत्ती बना दी और फिर से यहाँ पर नीचे सरका दिया, धका दिया सेलर ने, और फिर से एक रेड कैंडल बनी और यहाँ पर नीचे तक, यहाँ तक बत्ती इतना ही उठा पाया। एक छोटी सी बत्ती आप और दिख रही होगी यहाँ पर, देखो जो फर्स्ट सेकंड कैंडल है ना, यहाँ पर छोटी सी बत्ती दिख रही है, यानी यहाँ पर बायर काफ़ी ज़्यादा पावरफुल नहीं थे, कमज़ोर हो गए थे बायर, इसी कारण से वो ज़्यादा Market को ऊपर नहीं उठा पाए। क्लोज हो गई, पाँच मिनट के अंदर ये क्लोज हो जाती है क्योंकि पाँच मिनट की कैंडल यहाँ पर निकाल के बैठे हैं। उसके बाद फिर से ओपन हुआ Market ने, फिर से कोशिश की ऊपर जाने की, यहाँ पर जो बत्ती बन रही है आप देखो, लेकिन फिर किसी कारण से सेलर हावी हो गए और फिर से Market को नीचे धकेल दिया। और जो सेलर का जो भी यहाँ पर बॉडी कितनी है, इतनी सी बॉडी है सेलर की, वैसे तो पूरी है बॉडी, लेकिन ऊपर तक तो बायर गए थे, लेकिन सेलर ने नीचे धका दिया, तो सेलर काफ़ी पावरफुल है। फिर से यहाँ पर क्लोज हो गई, क्लोज होने के बाद फिर से यहाँ पर ओपन हुई एक न्यू कैंडल और फिर से सेलर ने काफ़ी जान लगाई और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सेल किया, जिस कारण से Market फिर से नीचे गई। लेकिन बायर ने फिर कोशिश की, अब बायर हार नहीं मान रहा है यार, जो ग्रीन कैंडल वाले हैं वो हार नहीं मान रहे हैं, वो कोशिश कर रहे हैं पूरी, लेकिन यार क्या करें, अब देखो सेलर ज़्यादा है, इसी कारण से नहीं उठा पा रहे हैं ना, बोझ काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। सो जितनी अब बत्ती बन रही है नीचे, देखो कितनी छोटी सी वीक बनी है, सिर्फ इतना ही उठा पाए, जो रेड कैंडल है ना इसको देखो इतना ही उठा पाए, और यहाँ पर मामला सफा क्लोज हो गई कैंडल, क्योंकि पाँच मिनट की है। उसके बाद फिर से ग्रीन कैंडल यहाँ पर बनी, देखो अब फिर बायर देखो हार नहीं मान रहे हैं, Market को ऊपर उठाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर देखो Market को फिर से उठाया इन्होंने, यहाँ पर सिर्फ इतना ही उठा पाए, फिर जो सेलर थे ना वो सिर्फ इतना ही दबा पाए। ये देखिए छोटी सी बत्ती है, सेलर सिर्फ इतना ही दबा पाए। अब देखो यहाँ से कैसे पता करेंगे कि देखो Market ऊपर जाएगा या नीचे, हम कैंडल के जो भी हरकत से पता कर सकते हैं। कैसे देखो मैं आपको बता देता हूँ। अब देखो ये स्टार्टअप में जो Market ओपन हुई थी ये रेड कैंडल बनी थी, ठीक है ना। उसके बाद देखो ये जो ऊपर देख रहे हो ना बत्ती वीक, और ये बॉडी, बॉडी कितनी है रेड कैंडल वाली, यानी इतनी है, रेड मतलब कि जो सेलर है, है ना, एक तो इतनी हो गई बॉडी। उसके बाद ये ऊपर वीक बनी है ना, ये भी सेलर ही है। मैं देखो बता देता हूँ कैसे, क्योंकि देखो Market ऊपर तक गया था, लेकिन जो सेलर थे उन्होंने Market को नीचे धकेल दिया, तो एक बॉडी तो ये हो गई और ऊपर से नीचे धकेला है, तो वो भी तो सेलर ही माने जाएंगे ना एक तरह से। और जो ये बायरों ने ऊपर उठाने की कोशिश की है, बायर तो सिर्फ इतने हैं, कितने, इतने, लेकिन सेलर इतने हैं। अब देखो ये हिस्सा बराबर सा लग रहा है, लेकिन मेरे हिसाब से एक हिस्सा सेलर के पास ज़्यादा है, है ना। सो एक हिस्सा सेलर के पास ज़्यादा है, थोड़ी सी बड़ी है सेलर की जो भी है, यहाँ पर थोड़ी ज़्यादा संख्या है सेलरों की, तो इसी कारण से फिर यहाँ पर Market डाउन हुआ, एक और रेड कैंडल बनाई, है ना। रेड कैंडल बनाने के बाद देखो यहाँ पर ये पूरी रेड कैंडल है, देखो ये भी रेड कैंडल है और वो भी रेड कैंडल है, क्योंकि Market ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था लेकिन सेलर ने नीचे धकेल दिया और फिर से एक रेड कैंडल बना ली। अब यहाँ पर बॉडी रेड कैंडल वाली की ज्यादा बड़ी है, देखो ग्रीन कैंडल तो है ही नहीं, तो Market सबा है कि नीचे जाने की कोशिश जरूर करेगा, क्योंकि नीचे धकेल दिया Market को और एक रेड कैंडल भी बन गई, तो ये डबल हो गई ना, वो भी रेड ही मानी जाएगी, क्योंकि जो बायर है ना उनको मार मार कर छोटा सा बना दिया, एक बत्ती बना दी किसने, सेलरों ने। तो Market नीचे आने की कोशिश करेगी। अब जो ये रेड कैंडल है ना, ये भी एक ग्रीन ही कैंडल थी, लेकिन इन्होंने अपना जो भी है वो क्या कहते हैं, सेना भेजकर और यहाँ पर अपना कब्जा कर लिया और जो भी अपना झंडा फहरा दिया लाल वाला। तो यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर भी अपना झंडा फहरा दिया। ये बत्ती सी बन रही है ना ऊपर वाली, ये नीचे धकेला जाता है बायरों को मार मार कर पीट पीट कर। तो यहाँ पर बुरी तरह देखो कितनी बुरी तरह से पीटा जा रहा है। तो यार अंदाजा ऑटोमेटिक यार हमें पता लग गया कि Market यार नीचे आएगा, क्योंकि सेलर काफी ज्यादा है, बहुत ज्यादा ताकत है उनमें। क्योंकि देखो कितनी बत्ती बना दी, इसकी बत्ती बना दी, इसकी बत्ती बना दी, इसकी बत्ती बना दी, और बत्ती बना बना कर देखो बत्ती ही खत्म कर दी, फिर सारा अपना ही राज कर लिया। देखो पूरी कंप्लीट यहाँ पर रेड कैंडल बनी है। और यहाँ पर थोड़े दो तीन बायर आए थे, उठाने की कोशिश की थी। यहाँ पर देखो एक छोटी सी बत्ती बन रही है, कोशिश की थी, लेकिन वही बात है, अब हार तो माननी पड़ेगी ही। लेकिन फिर से यहाँ पर देखो एक मतलब किसी ने कोशिश की, यार इतनी जल्दी हार कैसे मान सकते हैं हम, हम हार नहीं मान सकते। तो इन्होंने कोशिश की है एक रेड ग्रीन कैंडल की बना, बनाने की। यहाँ पर देख सकते हो ऊपर उठाया है, यहाँ पर जो बत्ती है ना ये रेड रेड वालों को ऊपर उठाने की कोशिश की है और थोड़ा सा कब्जा कर लिया है। थोड़ा सा कब्जा कर लिया तो क्या हो गया, यहाँ पर फिर से एक रेड कैंडल बन गई। यहाँ पर देखो अब यहाँ पर मामला खत्म हो चुका है देखो सेलरों का। अब Market को ऊपर उठाना है, क्यों? क्योंकि जिन्होंने बाय किया था वो तो सेल करेंगे ही, जो पुट वाले थे जिन्होंने पुट पर बाय किया था और वो यहाँ पर उनका टारगेट था, तो यहाँ पर वो सेल करेंगे ही अपने प्रीमियम को, जैसे कि हमने भी किया था यहाँ पर सेल, हमने यहाँ पर बाय किया था यहाँ पर, तो सेल करने के बाद हम फिर से क्या करेंगे, अब बाय करेंगे। तो अब यहाँ पर देखो कॉल वाले काफी ज्यादा हो गए, क्यों? क्योंकि देखो Market यहाँ से, अगर देखो Market ऊपर रेड कैंडल बन रही है, ऊपर है Market, जैसे कि इस तरह से Market रहता है, ऊपर रेड कैंडल बन रही है कोने में इस तरह से काफी ज्यादा बड़ी बड़ी, तो Market नीचे आएगा। अब देखो ये डाउन साइड में है, डाउन साइड में अगर ज्यादा मतलब रेड कैंडल बने भी ना तो यहाँ पर हो सकता है कि Market नीचे ना जाए, क्योंकि काफी ज्यादा नीचे आ चुका है Market एंड जहां तक एनालाइज किया था वहां तक Market आ चुका है। अब इसके बाद तो Market ऊपर जाएगा ही। तो अब यहाँ पर अगली कैंडल के थ्रू हम पता लगा सकते हैं कि Market अब किस तरफ जाने वाला है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो इसके बाद ये ग्रीन कैंडल बनी है, फिर से एक छोटी सी रेड कैंडल बनी है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखो इकसार हो चुका है, बायर भी इकसार हो चुके हैं और सेलर भी यहाँ पर सेम हो चुके हैं। तो यहाँ पर अब सेम हो चुके हैं, तो सेम होने के कारण यहाँ पर देखो फिर से एक ग्रीन कैंडल बनी है। यहाँ पर कैंडल तो छोटी सी बनी है और वीक यहाँ पर देख सकते हो दोनों तरफ मतलब सेम वीक है, इसके कारण से Market को ऊपर जाना ही था, क्योंकि यहाँ पर किसी का सपोर्ट हो सकता है, यहाँ पर किसी का रेजिस्टेंस हो सकता है काफी ज्यादा लोगों का। लेकिन यहाँ पर हमने ना तो रेजिस्टेंस लगाया है ना, ना ही सपोर्ट लगाया है। हमने सिर्फ यहाँ पर प्रीमियम की जो भी है क्वांटिटी सिलेक्ट की थी, इतनी क्वांटिटी इस प्रीमियम प्राइस की बढ़ती है तो हम सेल कर देंगे। तो हम बिल्कुल इसी तरह से पता लगा सकते हैं कि Market अभी ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। अगर आप पांच पांच मिनट में ट्रेड करते हो तो ये सारी कैंडल पांच पांच मिनट की है, इनको देखकर आप ट्रेड कर सकते हो। जैसे कि ये कैंडल यहाँ से ओपन हुई थी, यहाँ पर आपको ट्रेड लेनी है, उसके बाद ये जैसी क्लोज होगी उसके बाद आपको सेल कर देना है, है ना। थोड़ा बहुत डटना चाहो तो डट सकते हो, लेकिन अपने रिस्क पर, ठीक है ना। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा कैंडल के बारे में। अगर आपको कैंडल के बारे में समझ में नहीं आया है ना, तो मैं आपको एक फुल वीडियो बना के दूंगा कैंडल की बिगिनर्स के लिए, जो कि बारीकी से मैं आपको समझाऊंगा, ओनली कैंडल के बारे में आपको समझाऊंगा। सो मुझे कमेंट करें अगर आपको कैंडल की वीडियो चाहिए तो, है ना। सो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी और कोई क्वेश्चन वगैरह हो तो कमेंट कर सकते हो। एंड अगली वीडियो मिलते हैं। So thank you so much, bye.